स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे भारत में कंपनी राज का विस्तार। ओके, Class-8 की बुक में आपको पढ़ा रहा था आधुनिक भारत का इतिहास, इसमें पूरा का पूरा दिया है Class-8 में। तो अभी तक मैंने इसके दो चैप्टर पढ़ाए हैं। ये तीसरा चैप्टर है भारत में कंपनी राज का विस्तार कैसे हुआ, जो यूरोपीय कंपनी थी उसका विस्तार कैसे हुआ, चलिए हम लोग देखते हैं। भारत में कंपनी राज का विस्तार। जिस समय अंग्रेज़ भारत के उत्तरी पूर्वी भाग में अपने साम्राज्य का विस्तार कर रहे थे, उसी समय दक्षिण भारत के मैसूर, हैदराबाद तथा मराठा राज्य के शासक आपसी युद्ध में व्यस्त थे। देश के शासक प्रायः अपनी सीमा के विस्तार या उत्तराधिकार के लिए संघर्ष कर रहे थे। जो राजा या शासक अपने को कमज़ोर समझते, वे अंग्रेज़ों की शरण में चले जाते। जो शासक अंग्रेज़ों से मदद मांगने के लिए जाते, उन्हें अंग्रेजी सैनिक मदद देते। अंग्रेज बदले में उस व्यक्ति से जीते हुए राज्य का कुछ भाग ले लेते या अन्य रियायतें ले, ले लेते। भारतीय शासक अंग्रेज़ों के हाथ की कठपुतली बन बनकर रह गए। अंग्रेज़ लगभग 90 वर्षों में, यानी 1764 से लेकर 1856 ईस्वी तक भारत के अधिकांश हिस्से पर राज करने लगे। कहने का मतलब ये है कि जब अंग्रेज़ या हम कहें जो यूरोपीय कंपनियां थी, जब ये भारत के उत्तरी पूर्वी भागों में यानी बंगाल, उड़ीसा, यहाँ सब जब अपना साम्राज्य विस्तार कर रही थी, तब उसमें क्या था, जो दक्षिण भारत के राज्य थे जैसे मैसूर, हैदराबाद, मराठा, ये सारे जो राज्य थे ये आपस में लड़ रहे थे। ये अंग्रेज़ अगर मिल करके अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ते तो शायद ये अंग्रेज़ों को भारत से बाहर निकाल देते, लेकिन ये आपस में ही तीनों लड़ रहे थे, एक दूसरे को हरा रहे थे, एक दूसरे का नुकसान कर रहे थे। ओके, तो अब इसमें मान लीजिए मैसूर कमज़ोर है और मराठा मान लीजिए मजबूत है, तो होता क्या था इसमें, मैं उदाहरण दे रहा हूँ, ओके, कि मैसूर चला जाता था अंग्रेज़ों से सहायता मांगने कि मराठों के खिलाफ आप हमारी सहायता कीजिए। तो अंग्रेज़ तो यही चाहते थे, वो चाहते थे कि हमसे सहायता मांगे, तो अंग्रेज़ सहायता देने के लिए तुरंत तैयार हो जाते थे और वो सहायता दे देते थे, युद्ध जीत लेते थे, क्योंकि उनके पास उपकरण थे, हथियार थे, तोपें थीं, तमाम तरह की बंदूकें थीं। तो वो लोग क्या करते थे, युद्ध जीत लेते थे। अब मैसूर से वो एक बड़ी रकम मांगते थे कि हमने आपकी युद्ध में मदद की है तो एक बड़ी रकम दो, अगर रकम नहीं दे पाओगे तो आपके मैसूर का कुछ हिस्सा या फिर जो राज आपने जीता है उसका कुछ हिस्सा मुझे दे दीजिए, अंग्रेज ऐसे मा-, मांगते थे। या फिर आप व्यापार में हमें छूट दे दीजिए, बिना कर के हमें व्यापार करने दीजिए। तो ये सारी छूट मांगते थे अंग्रेज़। तो इससे क्या हुआ, धीरे धीरे अंग्रेज़ों का प्रभाव बढ़ता चला गया। ओके, और 90 वर्षों में यानी सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी से अठारह सौ छप्पन ईस्वी के बीच तक भारत के अधिकांश भागों पर इनका राज्य हो गया। अब यहाँ आपसे कह रहा है कि देखिए, सोचिए और बताइए ईस्ट इंडिया कंपनी कैसे भारत में व्यापार करने आई थी और कैसे इतने बड़े देश पर अपना राज तथा अधिकार बढ़ा सकी। ओके, तो सोचिए, सोचने वाली बात है कि भाई व्यापार करने वाली कंपनी आई भारत में व्यापार करने के लिए, लेकिन उसने भारतवासियों को एक प्रकार से पूरे संपूर्ण भारत पर विजय प्राप्त कर ली, भारतीयों को गुलाम बना लिया। अंग्रेजों ने विभिन्न नीतियों के अंतर्गत जैसे वेलेजली की सहायक संधि नीति, डलहौजी की विलय नीति, कुशासन का आरोप लगाकर राज हड़पना, युद्ध में पराजित करके शासकों से लाखों रुपए वार्षिक लेना, फूट डालो राज करो जैसी कूटनीति के जरिए भारत के तमाम राज्यों को अपने अधिकार में मिला लिया। तो ये सारी उनकी चालें थीं। ओके, वेलेजली की सहायक संधि नीति, डलहौजी की विलय नीति, कुशासन का आरोप लगाकर राज हड़पा, कुछ को सीधे युद्ध में हरा करके राज हड़पा। ओके, फूट डालो यानी दो राज्यों को लड़ा दिया। तो इन सारी तकनीकों का, नीतियों का प्रयोग करके उन्होंने भारत पर अपना प्रभाव बना लिया। अब ये देखिए हैदर अली मैसूर का शासक। ओके, तो हम थोड़ा सा हम मैसूर के बारे में पढ़ते हैं। अब यहाँ कुछ मैसूर के युद्ध भी होंगे, उसके बारे में भी पढ़ेंगे। विजयनगर साम्राज्य के पतन के पश्चात ही मैसूर राज ने अपनी स्वाधीनता को बनाए रखा। अठारहवीं शताब्दी के प्रारंभ में हैदर अली ने मैसूर की सेना में एक साधारण अधिकारी के रूप में कार्य करना प्रारंभ किया। शीघ्र ही वह अपनी कुशाग्र बुद्धि द्वारा सेना में उच्च पद तक पहुँच गया। सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में मैसूर राज पर अपना अधिकार कर लिया। तो हैदर अली ने मैसूर राज पर अपना अधिकार सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में किया था। ओके, उसने बिदनूर, सुदा, सेदा, कन्नड़, मालाबार के इलाकों को जीत लिया। सब केरल के आसपास के क्षेत्र हैं। ओके, मालाबार को, मालाबार की जीत से हैदर अली की सत्ता का समुद्र तट तक विस्तार हो गया। इससे अंग्रेजों का आशंकित होना स्वाभाविक था। दोनों के मध्य संघर्ष अवश्यंभावी था। अतः सत्रह सौ अड़सठ से लेकर सत्रह सौ बानवे के मध्य अंग्रेजों और मैसूरों के मध्य, यानी कि सॉरी मैसूर और अंग्रेजों के मध्य तीन युद्ध हुए। ओके, कब से कब तक? सत्रह सौ अड़सठ से बानवे तक तीन युद्ध बेसिकली जो कि इम्पोर्टेंट युद्ध है। ओके, तो अब चूँकि जो मैसूर का शासक था हैदर अली, उसकी पावर कहाँ तक पहुँच गई थी? तट तक, केरल के तट तक, यानी मालाबार तट तक। और वहाँ पर कौन अधिकार जमाए हुए था? अंग्रेज़, क्योंकि ये पहले तटीय भागों पर ही अधिकार करते थे अंग्रेज़। तो अब सीधे अंग्रेज़ों से मैसूर के शासक यानी हैदर अली की टक्कर हो गई। तो युद्ध होता है इसमें। प्रथम मैसूर युद्ध हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। ये कब होता है? सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी से सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी तक। ओके, हैदर अली को आगे बढ़ने से रोकने के लिए अंग्रेज़ों ने हैदर अली के विरुद्ध निजाम, मराठा और कर्नाटक के नवाब का एक सम्मिलित मोर्चा बनाया। मतलब इनको अपने खेमे में लाने का एक उपाय सूझा अंग्रेज़ों को कि निजाम को अपने खेमे में ले आएँ, मराठों को अपने साथ ले लें, कर्नाटक के नवाब को साथ में ले लें, तो हम हैदर अली को हरा देंगे। किंतु हैदर अली विचलित नहीं हुआ। हैदर अली इनसे ज़्यादा दिमाग लगाया। उसने क्या किया, उसने मराठों को धन दे करके अपने कब्जे में कर लिया, यानी अपने साथ में कर लिया। निजाम को प्रदेश का प्रलोभन देकर अपनी ओर मिला लिया। निजाम को कहा कि हम युद्ध में जीतेंगे तो आपको कुछ क्षेत्र दे देंगे। तो इस प्रकार निजाम भी हैदर अली की तरफ चले गए। इसके पश्चात उसने कर्नाटक पर आक्रमण कर दिया। डेढ़ वर्ष तक युद्ध होता रहा। हैदर अली ने मद्रास यानी चेन्नई को घेर लिया और चार अप्रैल चार अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी को हैदर अली तथा अंग्रेज़ों के मध्य संधि हो गई। इस संधि के द्वारा जीते हुए प्रदेशों को एक दूसरे को लौटा दिया गया तथा विपत्ति में एक दूसरे की सहायता करने का भी वचन दिया गया। तो ये आपने समझा भी पहला मैसूर युद्ध। ओके, अब 18वीं शताब्दी में हम भारत की बात करें तो यहाँ पर देखिए मैप आपको कुछ स्पष्ट नहीं दिख रहा है, मैप आप मत देखिए। यहाँ पर हम लोग पढ़ने जा रहे हैं द्वितीय मैसूर युद्ध। ओके, दूसरा मैसूर युद्ध कब से कब तक लड़ा गया? 1780 से सत्रह सौ चौरासी तक। 1771 ईस्वी में मराठों ने हैदर अली पर आक्रमण कर दिया, परंतु सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में हैदर अली व अंग्रेज़ों के मध्य हुई संधि के अनुसार अंग्रेज़ों ने हैदर अली की सहायता नहीं की, क्योंकि सत्रह सौ उनहत्तर में जब संधि हुई थी अंग्रेज और हैदर अली के मध्य प्रथम मैसूर युद्ध के बाद, तो उसमें ये कहा गया कहा गया था कि हैदर अली और अंग्रेज एक दूसरे की मदद करेंगे जब किसी एक पर आक्रमण होगा। तो जब हैदर अली पर मराठों ने आक्रमण किया सत्रह सौ इकहत्तर में, तो अंग्रेज़ों ने मदद नहीं की। इससे हैदर अली नाराज़ हो गया और उसने निजाम तथा मराठों से मिलकर के अंग्रेज़ों के विरुद्ध एक संयुक्त मोर्चा बना लिया। जुलाई 1780 ईस्वी में हैदर अली ने कर्नाटक पर आक्रमण कर दिया तथा कर्नल बेली के अधीन अंग्रेजी सेना को पराजित कर दिया और अर्काट को जीत लिया। इसी बीच अंग्रेज़ों ने निजाम तथा मराठों को हैदर अली से अलग कर दिया। हैदर अली ने इस स्थिति का सामना किया, परंतु नवंबर सत्रह सौ इक्यासी में वह पराजित हुआ। सत्रह सौ बयासी ईस्वी में हैदर अली ने अंग्रेज़ों को बुरी तरह हराया। ओके, मतलब कभी अंग्रेज़ हराते हैं, कभी वो अंग्रेज़ को हराता है।
तो सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में हैदर अली पराजित हो जाता है, लेकिन सत्रह सौ बयासी ईस्वी में फिर वो अंग्रेज़ों को बुरी तरह हराता है। छः दिसंबर सत्रह सौ बयासी को हैदर अली की मृत्यु हो गई। हैदर अली की मृत्यु के बाद उसका पुत्र टीपू सुल्तान राज का उत्तरदायित्व संभालता है और टीपू ने एक वर्ष तक युद्ध जारी रखा। अंत में दोनों पक्षों में मार्च सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में संधि हो गई और एक दूसरे के जीते हुए प्रांत लौटा दिए गए। तो ये है टीपू सुल्तान, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, अब हम लोग तीसरा मैसूर युद्ध पढ़ते हैं। ये सर आपको क्या करना है कि एक दो बार आपको पढ़ना है, बाकी इसमें कुछ है नहीं। अंग्रेजों का मैसूर के विरुद्ध तीसरा टकराव सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में हुआ। टीपू कोचीन रियासत को अपने अधीन मानता था। कोचीन रियासत जो थी उसको टीपू अपना मानता था। त्रावणकोर के महाराजा ने डचों से कोचीन रियासत में स्थित जयकोटे तथा करगनूर मोल लेने का प्रयत्न किया, जिसके कारण टीपू ने आक्रमण कर दिया। अंग्रेजों ने त्रावणकोर के राजा के पक्ष में टीपू पर आक्रमण कर दिया। अंग्रेजी सेना वेल्लोर तथा अंबूर से होते हुई बंगलौर तक पहुँच गई, जिसे उसने सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में जीत लिया। अंग्रेजी सेना श्रीरंगपट्टम तक पहुँच गई। अंग्रेजों ने कोयम्बटूर भी जीत लिया, परंतु शीघ्र ही वे उसे पुनः हाथ से धो बैठे, खो बैठे, सॉरी, हाथ से धो बैठे या फिर खो बैठे, दोनों एक ही बात है। मराठा तथा निजाम की सहायता से उन्होंने पुनः श्रीरंगपट्टम की ओर चढ़ाई की। टीपू ने इसका कड़ा विरोध किया। जब टीपू ने देखा कि युद्ध जारी रखना संभव नहीं है तो उसने सत्रह सौ बानवे में श्रीरंगपट्टम की संधि कर ली। तो ये क्वेश्चन कई बार आया कि श्रीरंगपट्टनम की संधि किस युद्ध में हुई, तो प्रथम युद्ध में या दूसरे युद्ध में या तृतीय, तो तीसरे युद्ध में, यानी कि मैसूर की जो तृतीय लड़ाई हुई, तीसरी युद्ध हुई, उसमें सत्रह सौ बानवे ईस्वी में श्रीरंगपट्टनम की संधि टीपू ने अंग्रेजों से की। इस संधि के अनुसार उसे अपने राज्य का आधा भाग अंग्रेजों तथा उसके साथियों को देना पड़ा। इसके अंतर्गत अंग्रेजों को बारह महल, डिंडीगुल और मालाबार मिल गया। टीपू को तीन करोड़ रुपए युद्ध क्षति के रूप में भी देना पड़ा। युद्ध के दौर में टीपू की बहुत क्षति हुई। वह अपने राज्य को पूर्णतया समाप्त होने से बहुत कठिनाई से ही बचा पाया। सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी में भारत में लॉर्ड वेलेजली आया, जो एक साम्राज्यवादी गवर्नर जनरल था। कब आया? सत्रह सौ अट्ठानबे में। तो ये याद रखना है, सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली आया, जो एक साम्राज्यवादी, मतलब अपना साम्राज्य बढ़ाना चाहता था। तो इस साम्राज्यवादी गवर्नर जनरल था। लॉर्ड वेलेजली ने देसी रियासतों को या देसी राजाओं को अपने अधीन करने की योजना बनाई। उसकी यह योजना सहायक संधि कही जाती है।
अब यहाँ पर सहायक संधि क्या है समझ लेते हैं हम लोग। सहायक संधि के अंतर्गत देसी राजाओं पर यह दबाव डाला गया कि वे अंग्रेजों के संरक्षण में आ जाए। उसके बदले में अंग्रेजी राज उनकी आंतरिक सुरक्षा में बाह्य शक्तियों से रक्षा करने का उत्तरदायित्व अपने ऊपर लेगा। संधि को स्वीकार करने वाले शासकों को कंपनी का आधिपत्य स्वीकार करना था। पहले मैं पढ़ देता हूँ फिर समझाता हूँ। इन शासकों को अपने खर्चे पर अंग्रेजी सेना की एक टुकड़ी रखनी पड़ती थी। खर्च वहन न कर पाने की स्थिति में अपने राज्य का कुछ भाग कंपनी को देना पड़ता था। कंपनी की अनुमति के बिना उन्हें किसी भी युद्ध अथवा संधि करने का अधिकार नहीं था। उन्हें अपनी रा, राजधानी में कंपनी सरकार का रेजिडेंट रखना पड़ता था जो राज्य पर निगरानी रखता था। इस नीति के अंतर्गत अंग्रेजों ने मैसूर, तंजौर, सूरत, कर्नाटक, हैदराबाद पर कब्जा किया। वेलेजली ने यह निश्चय किया कि या तो टीपू का अस्तित्व पूर्णतः समाप्त कर दिया जाए अथवा उसे अपने अधीन बना लिया जाए। इसके लिए उसने टीपू सुल्तान पर यह दोष लगाया कि वह निजाम तथा मराठों के साथ मिलकर अंग्रेजों के विरुद्ध षड्यंत्र कर रहा है। तो अब यहाँ पर हम समझ लेते हैं सहायक संधि है क्या। देखिए, सहायक संधि लॉर्ड वेलेजली द्वारा भारतीय राजाओं को या राज्यों को हड़पने का एक चाल था, एक नीति थी। लॉर्ड वेलेजली ने भारतीय रियासतों को अपने साम्राज्य में मिलाने के लिए नीति अपनाई थी। उसने कहा भारतीय रियासतों से कि आपकी सुरक्षा के लिए आपके राज्य में हम अपनी सेना रखेंगे, यानी कि भारतीय राज्यों में अंग्रेजी सेना रहेगी और उस अंग्रेजी सेना का खर्चा भारतीय राजा उठाएंगे। अगर आप खर्चा नहीं उठाएंगे तो आपका कुछ क्षेत्र कंपनी को दे दिया जाएगा, यानी कंपनी ले लेगी। ओके, ये देखिए इसमें क्या कहा गया, संधि को स्वीकार करने वाले शासकों को कंपनी का आधिपत्य स्वीकार कर लेना पड़ता था और शासकों को अपने खर्चे पर अंग्रेजी सेना की एक टुकड़ी रखनी पड़ती थी। अगर उस सेना का खर्चा आप नहीं वहन कर पाएंगे तो राज्य का कुछ भाग कंपनी को देना पड़ेगा। ओके, और आप कोई भी युद्ध नहीं कर सकते कंपनी के डायरेक्टर के बिना पूछे। अगर आपको कोई युद्ध करना है, संधि करना है, तो सबसे पहले आप कंपनी से मिले। कोई भी राजा किसी से युद्ध नहीं कर सकता था, किसी से कोई संधि नहीं कर सकता था जब तक कंपनी न चाहे। ओके, कंपनी की अनुमति के बिना आप कुछ नहीं कर सकते थे। ये थी सहायक संधि। और कंपनी का एक रेजिडेंट भी राज में रहता था, एक अधिकारी रहता था जो पूरी सूचना कंपनी को देता रहता था कि भारतीय राज्य में राजा क्या कर रहा है। ओके, तो ये सहायक संधि थी, एक प्रकार से राज को अपने साम्राज्य में मिलाने की अंग्रेजों की एक नीति थी।
राजाओं को लगता था, भारतीय राजाओं को, कि हमारी रक्षा करने के लिए हमारे हमें सेना दे रहे हैं, लेकिन वास्तव में से, सेना दे करके आपको बेवकूफ़ बना रहे थे, आपका राज हड़पना चाहते थे। ओके, तो फिर मैं यहाँ आपको पढ़ा रहा था, एक बार फिर से मैं इसको पढ़ा देता हूँ। इस नीति के अंतर्गत अंग्रेजों ने मैसूर, तंजौर, सूरत, कर्नाटक, हैदराबाद पर कब्जा कर लिया। वेलेजली ने यह निश्चय किया कि टीपू का अस्तित्व या तो पूर्णतः समाप्त कर दिया जाए अथवा उसे अपने अधीन बना लिया जाए। इसके लिए उसने टीपू सुल्तान पर यह दोष लगाया कि वह निजाम तथा मराठों के साथ मिलकर अंग्रेजों के विरुद्ध षड्यंत्र कर रहा है और विभिन्न देशों से मिलकर अंग्रेजों के विरुद्ध व्यवहार कर रहा है। मतलब इसने क्या किया, ये जो था वेलेजली, इसने टीपू के मतलब मैसूर को हड़पने के लिए एक नीति बनाई। तो इसने कहा कि ये जो है टीपू, ये अंग्रेज़ों के खिलाफ षड्यंत्र कर रहा है, विभिन्न राज्यों से देशों से सहायता लेकर के अंग्रेज़ों को भगाने की कोशिश कर रहा है। ओके, एक प्रकार से हड़पना चाहता था मैसूर को, तो इसने एक बहाना बताया कि ये जो टीपू है अंग्रेज़ों के खिलाफ षड्यंत्र कर रहा है। तो ये सभी आरोप उसके उद्देश्य पूर्ति के लिए पर्याप्त है। देखिए, उसने आरोप लगाया था, झूठा आरोप कि ये हमारे राज को हड़पना चाहते हैं। अप्रैल सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में टीपू के विरुद्ध अभियान आरंभ कर दिया गया। मई सत्रह सौ निन्यानवे में अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम का दुर्ग जीत लिया और मैसूर अंग्रेजों के कब्जे में आ गया। ओके, ये चौथा मैसूर युद्ध था। ओके, दक्षिण भारत के इतिहास में टीपू का बहुत महत्वपूर्ण स्थान था। उसने अपनी वीरता, साहस तथा आत्म आत्म आत्माभिमान को कभी नहीं छोड़ा और वेलेजली की सहायक संधि का निमंत्रण अस्वीकार कर दिया। उसकी एक प्रिय उक्ति थी, मतलब कथन था, एक शेर की तरह एक दिन जीना बेहतर है, लेकिन भेड़ की तरह लंबी जिंदगी जीना नहीं अच्छा है। ओके, इसी उक्ति का पालन करते हुए श्रीरंगपट्टनम के द्वार पर लड़ता हुआ मारा गया। तो ये मैसूर की कहानी थी और मैसूर अंग्रेज़ों के बीच बेसिकली चार युद्ध होते हैं, तीन महत्वपूर्ण थे। चौथे युद्ध में यहाँ पर जब श्रीरंगपट्टनम के द्वार पर मैसूर में लड़ता हुआ मारा जाता है टीपू, तभी से संघर्ष अंग्रेज़ों के बीच और मैसूर के बीच खत्म हो जाता है। मैसूर अंग्रेज़ों के कब्जे में चला जाता है। मराठों से अंग्रेज़ों का क्या संघर्ष हुआ इसको देख लेते हैं। मुगल साम्राज्य की पतनावस्था में मुगलों की केंद्रीय सत्ता निर्बल तथा प्रभावहीन होती चली थी। उधर मराठा संघ, जिसमें नागपुर के भोसले, अब देखिए मराठा संघ में कई थे, नागपुर के भोसले, बड़ौदा के गायकवाड़, इंदौर के होलकर, ग्वालियर के सिंधिया, ये सब मुख्य सरदार थे। इन सभी को मिलाकर के मराठा साम्राज्य बना था। ओके, इनका प्रमुख कौन था? पेशवा। इन्होंने उत्तर भारत की ओर अपना प्रभाव विस्तृत कर लिया था, परंतु अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली ने, जो भारत पर अधिकार करना चाहता था, मराठा संघ की सेनाओं को सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में पानीपत के तृतीय युद्ध में पराजित कर दिया था। पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ? सत्रह सौ इकसठ में हुआ पानीपत का तीसरा युद्ध।
अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली, अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच, ओके, मराठों के बीच ये पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था और इसमें मराठे हार गए थे, अहमद शाह अब्दाली जीत गया था, ओके। मराठों के प्रमुख नेताओं का ध्यान अब पुणे पर केंद्रित होने लगा तथा पेशवा प्रधान, पेशवा मतलब प्रधानमंत्री, मराठा साम्राज्य का पेशवा जो होता था उसी को प्रधानमंत्री कहते थे। तो प्रधानमंत्री पद पाने के लिए उनमें आपसी होड़ होने लगी। इन परिस-, ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न हुई कि अंग्रेजों को मराठा सरदारों के आपसी कलह का लाभ उठाने का अवसर मिला। अब ये जो मराठे थे ये पेशवा का पद प्राप्त करने के लिए आपस में ही लड़ने लगे और अंग्रेजों को इसी मौके की तलाश रहती थी। सन सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में पेशवा माधव राव की जब मृत्यु हुई तो उसके बाद उसका भाई रघुनाथ राव पेशवा बनना चाहता था, परंतु उसने पद की लालसा में अपने भाई बेटे नारायण का, बेटे नारायण राव का वध कर दिया, करवा दिया। उसके इस कार्य से मराठा नाराज हो गए और नारायण राव के नवजात पुत्र को पेशवा की गद्दी पर बैठा दिया। उसकी सुरक्षा और शासन संचालन के नाना फडणवीस की देखरेख में एक संरक्षण परिषद का गठन किया गया। रघुनाथ राव अंग्रेजों की शरण में चला गया। अब देखिए वो अंग्रेजों से सहायता मांगने चला गया। उसने अंग्रेजों से सहायता मांगी, इसके लिए अंग्रेज तैयार ही बैठे थे। अंग्रेजों और मराठों के बीच प्रथम मराठा युद्ध हो गया। 1775 से 1722 ईस्वी तक लगभग सात वर्षों तक चला। किंतु नाना फडणवीस के कुशल नेतृत्व तथा मराठों की सैन्य शक्ति के आगे अंग्रेजों को अधिक सफलता नहीं मिली। अंत में सालबाई नामक स्थान पर सत्रह सौ बयासी ईस्वी में दोनों पक्षों के बीच संधि हो गई। तो सालबाई की संधि कब हुई? सत्रह सौ बयासी ईस्वी में हुई अंग्रेजों और मराठों के बीच। मराठों का नेतृत्व कौन कर रहा था? नाना फडणवीस। ओके। इस संधि के अनुसार नारायण राव के नवजात पुत्र को पेशवा स्वीकार कर लिया गया। सन 1800 ईस्वी में फडणवीस की मृत्यु हो गई और मराठों पर आपसी संघर्ष के फिर बादल छाने लगे, यानी मंडराने लगे। मराठों ने वेलेजली की सहायक संधि से अपने को दूर रखा, यानी कि उनको अपनाया नहीं, सहायक संधि को एक्सेप्ट नहीं किया। किंतु नाना फडणवीस की मृत्यु के बाद सिंधिया, होलकर तथा पेशवा ये सब बाजीराव द्वितीय के प्रमुख शक्ति बनने के लिए आपस में संघर्ष करने लगे। ओके, होलकर, सिंधिया, पेशवा ये सब पदों के लिए आपस में लड़ने लगे। होलकर ने पेशवा बाजीराव द्वितीय तथा सिंधिया की सेनाओं को पराजित कर दिया और पूना पर अधिकार कर लिया। पेशवा बाजीराव द्वितीय ने भागकर अंग्रेजों की शरण ली। अंग्रेजों ने सहर्ष खुशी खुशी पेशवा की सहायता करना स्वीकार कर दिया। सहायता देने के पूर्व अंग्रेजों ने उसे सहायक संधि स्वीकार करने को बाध्य किया।
जिसके परिणामस्वरूप पेशवा का एकाधिकार समाप्त हो गया, परंतु भोसले तथा सिंधिया को यह अपमान सहन नहीं हुआ। उन्होंने लॉर्ड वेलेजली के विरुद्ध द्वितीय मराठा युद्ध 1803 ईस्वी में घोषणा कर दी, जिसमें अंग्रेजों की जीत हुई। अंग्रेजों ने अपमानजनक संधियाँ करने के लिए विवश किया, जिसके अंतर्गत दोनों मराठा सरदारों को अपने राज्य का काफ़ी हिस्सा अंग्रेजों को देना पड़ा और उन्होंने अपने राज्यों में अंग्रेज रेजिडेंट रखना स्वीकार कर लिया। मतलब अंग्रेज अधिकारी अब वो उन दोनों राज्यों में भी रहेंगे और निगरानी रखेंगे, पूरी सूचना अधिकारियों को देंगे। इसके पश्चात कंपनी ने होलकर के विरुद्ध तृतीय मराठा युद्ध 1804 से 5 ईस्वी में किया, जिसमें अंग्रेज असफल रहे। दोनों के बीच 1806 ईस्वी में संधि हो गई। यद्यप मराठों की शक्ति कमजोर हो गई, फिर भी वे अंग्रेजों से लोहा लेने के लिए संयुक्त मोर्चा बनाने को तैयार थे। पेशवा बाजीराव द्वितीय ने पूना स्थित अंग्रेज रेजिमेंट तथा नागपुर स्थित रेजिडेंस पर आक्रमण कर दिया। यह मराठों एवं अंग्रेजों के बीच अंतिम युद्ध था, जो चतुर्थ मराठा युद्ध कहलाया 1817 ईस्वी में। इस युद्ध में मराठों की सम्मिलित सेना अंग्रेजी सेना से हार गई। बाजीराव द्वितीय का पूना प्रदेश अंग्रेजी राज में विलय कर लिया गया। सिंधिया और होलकर के अधीन राजपूताना राज भी अंग्रेजी राज्य के अधीन हो गए, जो राज्य पूर्णतया अंग्रेजी शासन के अंतर्गत नहीं थे, वे भी अप्रत्यक्ष रूप से अब अंग्रेजों के नियंत्रण में हो गए। ओके, तो मैसूर और अंग्रेजों के मध्य भी चार युद्ध होते हैं और अंग्रेज और मराठों के बीच भी चार युद्ध होते हैं। डलहौजी की हड़प नीति, सॉरी हड़प नीति कहिए या विलय नीति कहिए, सब एक ही बात है। सहायक संधि नीति द्वारा जिस तरह वेलेजली ने भारत के अनेक राजाओं को अपने नियंत्रण में कर लिया था, उसी प्रकार लॉर्ड डलहौजी ने भी राज्यों को हड़पने की एक नीति बनाई। इस नीति के अंतर्गत उसने यह नियम घोषित किया कि भारत के जिन जिन राजाओं को कोई पुत्र ना हो, वो अंग्रेजों की अनुमति के बिना किसी को गोद नहीं ले सकते। हिंदू धर्म की मान्यता के अनुसार प्रत्येक संतानहीन व्यक्ति को गोद लेने का अधिकार प्राप्त है, किंतु डलहौजी ने अंग्रेजी राज के अधीन किसी संतानहीन भारतीय नरेश को गोद लेने का अधिकार निषेध कर दिया। मतलब इसमें डलहौजी ने क्या नियम पारित किया, कहा कि मान लीजिए किसी राजा का उत्तराधिकारी नहीं है वैध वाला, मतलब उसका वैध उत्तराधिकारी नहीं है, उसका संतान नहीं है, तो किसी दूसरे व्यक्ति को गोद नहीं ले सकता, दूसरे बच्चे को गोद नहीं ले सकता। ऐसा इसलिए किया ताकि जब गोद ही नहीं लेगा तो उसका आने वाला वंश नहीं होगा, तो बाद में जब राजा मरेगा तो उस राज्य पर अंग्रेज अधिकार कर लेंगे, क्योंकि उसका राजा का कोई वंश ही नहीं रहेगा, उत्तराधिकारी नहीं रहेगा, तो राज को हड़प लेंगे। तो ये नीति अपनाई गई थी डलहौजी के द्वारा, तो इसे हड़प नीति कहा गया। अब ये नाना साहब हैं यहाँ पर। इस नीति के अंतर्गत सतारा, नागपुर, उदयपुर, जैतपुर, सघाट, संभलपुर, झांसी के राज्यों को अपने राज्य में मिला लिया। मतलब डलहौजी ने इतने सारे राज्यों को मिला लिया। डलहौजी ने यह भी नीति अपनाई कि भारतीय नरेशों को दी जाने वाली पेंशन तथा उपाधियों से भी वंचित कर दिया।
कर्नाटक के नवाब और तंजौर के राजा तथा नाना साहब की पेंशन और उपाधियाँ जब्त कर ली गई, मतलब समाप्त कर दी गई। नाना साहब की पेंशन भी बंद कर दी गई क्योंकि ये भी दत्तक पुत्र थे। अब देखिए ये आगे ये कुछ युद्ध दिया हुआ है जो कि आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, आपके पास अगर बुक है तो वहाँ पर आप पढ़ लीजिए। ओके, फिर मैं आगे आपको पढ़ा देता हूँ। अंग्रेज़ों की सफलता के कारण कौन-कौन से हैं। भारतीय राज्यों की सफ-, देखिए भारत में अंग्रेज़ों की सफलता में अनेक कारक सिद्ध हुए। जैसे भारत में अंग्रेजी, अंग्रेज़ों की विजय बंगाल से प्रारंभ हुई। बंगाल एक अत्यंत उपजाऊ भूभाग था। वहाँ शासन स्थापित हो जाने से उन्हें राजस्व का लाभ तो मिला ही, साथ ही उनका व्यापार भी बढ़ा। इससे भारतीय कंपनी की आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हुई। अंग्रेज़ों की सैन्य शक्ति बहुत उन्नत थी। मैंने बताया उनके पास जहाज़ें थे, तोपें थे, हथियार थे, कई सारी चीज़ें उनके पास आधुनिक चीज़ें थीं। तो उनकी सैन्य शक्ति काफ़ी उन्नत थी। उनके सैनिक अपेक्षाकृत अधिक कुशल प्रशिक्षित थे। उनके पास शस्त्र न केवल प्रचुर मात्रा में थे बल्कि उच्च तकनीक पर भी आधारित थे। ये देखिए जहाजी बेड़ा, ब्रिटिश कालीन चांदी का सिक्का जिसमें महारानी विक्टोरिया की तस्वीर बनी है, अठारह सौ बासठ का सिक्का है। ओके, ये देखिए इसमें महारानी विक्टोरिया की तस्वीर है। और कौन-कौन से कारण थे अंग्रेजों की विजय के? तो उनके पास जहाजी बेड़ा था लेकिन भारतीयों के पास इसका अभाव था। ये जहाजी बेड़े इंग्लैंड से आते रहते थे, इस कारण उनके पास रसद एवं सैनिकों का भी कभी अभाव नहीं रहता था। अंग्रेज अधिकारी कूटनीति का सहारा लेकर भारत में शासन करते रहे, जैसे वेलेजली की सहायक संधि नीति, डलहौजी का विलय नीति, फूट डालो राज करो की नीति, ये भी सारी कूटनीति उन्होंने अपनाई भारतीय राज्यों को हड़पने के लिए। भारत में एक कुशल नेतृत्व का अभाव था, राजा आपस में लड़ते रहते थे। मैंने बताया मराठा, मैसूर, हैदराबाद के निजाम, ये सब आपस में ही लड़ते रहते थे। इसके बाद फिर आपका एक क्वेश्चन दिया है और ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया। ओके, तो ये आपका मतलब कुछ इसमें थोड़ा बहुत दिया है Class-8 के लेवल पर। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए।